चैत्र मास के साथ ही हमारे वर्ष का शुभारंभ जो कि साइंटिफिक है, जिसका वैज्ञानिक आधार है और ये होना ही चाहिए। और पूरे सनातनियों को जागृत करने को लेकर के हम सारे ब्राह्मण इसी प्रकार से यज्ञ अनुष्ठान के माध्यम से जागृति लाने का कार्य। सनातन धर्म की, सनातन धर्म की।
हमें आकर के अंग्रेज़ों ने ये सिखाया कि हम रूढ़िवादी हैं, प्राचीन हैं, हमें पता नहीं है और हमारे ऊपर अपना नया साल थोप दिया, अपने कपड़े थोप दिए, केक थोप दिया। उनके यहाँ केक के अलावा कोई मिठाई बनती नहीं है और हमारे यहाँ हज़ारों मिठाइयाँ उन्हें छोड़ करके हम जन्मदिन पे उसी घिसे पिटे केक को काट रहे हैं।
गंगा मैया की, गंगा मैया की, बद्री विशाल भगवान।
अपने बड़े बुजुर्गों से सुना था कि जिस देश का नाश करना हो उसकी संस्कृति को सबसे पहले तबाह कर दिया जाए तो उस देश का पतन स्वतः ही हो जाता है।
आप देख रहे हैं dainik roorkee. आपको बता दें अभी हम गंग नहर किनारा स्थित लक्ष्मण घाट पर आपको बता दें नव संवर को लेकर यहाँ पर आज यहाँ पर पुरोहित महासभा के द्वारा यहाँ पर हवन यज्ञ किया गया। हमारे साथ पुरोहित महासभा के अध्यक्ष श्री रंजीत शास्त्री जी महाराज जी हैं, उनसे पूछेंगे क्या कहना चाहेंगे तो
बोलो सनातन धर्म की जय। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित् दुर्भाग्य भवेत्। आज मंगलवार के दिन हमारे हिंदू वैदिक सनातन परंपरा की ओर से नव संवत्सर का शुभ आरंभ होने जा रहा है। उसी परिप्रेक्ष्य में आज पंचांग पूजन के साथ ही नव संवत्सर का पूजन हमारे सारे आचार्य मंडलों द्वारा श्री सचिन शास्त्री, आदर्श भारद्वाज बड़े विधि विधान के साथ पंचांग का पूजन किया गया, नव संवत्सर का पूजन किया गया। पूरे विश्व का कल्याण हो, कोई भी प्राकृतिक आपदा देश के अंदर ना रहे, इन्हीं भावनाओं को लेकर के यज्ञ किया गया है और विश्व की शांति की प्रार्थना की गई।
अच्छा गुरु जी, हम देखते हैं कि जिस तरह से हिंदुओं का जो नववर्ष अब बनाया जा रहा है, हवन यज्ञ पूजन किया जा रहा है, और जो इंग्लिश वाला अंग्रेजी जो नववर्ष आता है उसमें ज़्यादा सजावट रहती है, तो उसको लेकर आप कहाँ तक सही समझते हैं, कितना?
देखिए, पश्चिमी सभ्यता जो है वो कहीं ना कहीं हमारी सभ्यता को नीचा दिखाने का हमेशा प्रयास किया गया है। अंग्रेजी नववर्ष जब प्रारंभ होता है, न तो मौसम बदलता है, न कोई प्रकृति बदलती है। ये हिंदू नव संवत्सर पर ऋतु परिवर्तन का भी समय है। पूरी प्राकृतिक प्रकृति में जो आनंद समाया हुआ है, प्रकृति के कण कण में इस समय आनंद है, प्रफुल्लित है प्रकृति और विचरण कर रही है, परिवर्तन हो रहा है। तो पूरा चैत्र मास के साथ ही हमारे वर्ष का शुभारंभ जो कि साइंटिफिक है, जिसका वैज्ञानिक आधार है और ये होना ही चाहिए। और पूरे सनातनियों को जागृत करने को लेकर के हम सारे ब्राह्मण इसी प्रकार से यज्ञ अनुष्ठान के माध्यम से जागृति लाने का कार्य करते हैं।
ठीक है, तो आपने देखा यहाँ पर सभी ब्राह्मण समाज के लोग हैं, काफ़ी ब्राह्मण, काफ़ी मंदिर के यहाँ पुरोहित समाज के सदस्य भी हैं हमारे साथ। जो है।
सत्य सनातन धर्म की जय। आज नव संवत्सर के पावन उपलक्ष्य में हमने यज्ञ करके इस नव वर्ष को मनाने का कार्य किया। अधिक तो आचार्य जी ने बताया, ये मैं एक छोटी सी बात आपके समक्ष रखूँगा। अभी कुछ दिन पहले मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी ने ये कंफर्म किया है और उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे उन्होंने लिखा है कि ग्रेविटी की खोज न्यूटन ने नहीं की है। मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी ने लिखा है। किसने की है? केरल स्कूल ऑफ फिलोसफी ने, बारहवीं शताब्दी से लेकर के सोलहवीं शताब्दी तक। हमें आकर के अंग्रेजों ने ये सिखाया कि हम रूढ़िवादी हैं, प्राचीन हैं, हमें पता नहीं है, और हमारे ऊपर अपना नया साल थोप दिया, अपने कपड़े थोप दिए, केक थोप दिया। उनके यहाँ केक के अलावा कोई मिठाई बनती नहीं है और हमारे यहाँ हजारों मिठाइयाँ उन्हें छोड़ करके हम जन्मदिन पे उसी घिसे पिटे केक को काट रहे हैं, उसी एक पैंट शर्ट को पहन रहे हैं। हमारा नववर्ष पूर्णतः वैज्ञानिक है, हमारी संस्कृति पूर्णतः वैज्ञानिक है और अब धीरे धीरे एक हज़ार साल का संघर्ष रहा है, एक हज़ार साल तक हम लोग दबे रहे हैं, दूसरों के गुलाम रहे हैं, अब पुनः अपनी संस्कृति में लौट रहे हैं। और हमारा राजा, हमारा प्रधानमंत्री एक ऐसा व्यक्ति है जो अपनी संस्कृति पर गर्व करता है। हम सबको मिल करके अपने इस पर्व को मनाना चाहिए और खूब हर्षोल्लास से इस नववर्ष को हम मनाएंगे। हाँ, इसी भावना।
माँ दुर्गा के नवरात्र भी स्टार्ट हो गए और मातृ शक्ति हमारे साथ है, क्या कहना चाहेंगे? आपने भी यहाँ पर एक भाग लिया।
जय माता दी। मैं सभी को यही कहना चाहूँगी कि हमें अपने हिंदू नव वर्ष के प्रति जागरूक होना चाहिए और समाज को जागरूक करना चाहिए। धन्यवाद।
तो आपने सुना यहाँ पर सभी को शुभकामनाएं दी गई है हिंदू नववर्ष की और यहाँ पर जो पुरोहित समाज के सदस्य हैं लोग उपस्थित और काफ़ी यहाँ के अन्य स्थानीय नागरिक मौजूद थे, हमारे साथ और भी लोग हैं। जी, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से गुरु जी बताया अपने सनातन धर्म को जो लोग भूलते जा रहे हैं उसकी ओर हमें बढ़ना चाहिए।
शरणागत दीनार्ता परित्राणा परायणे सर्वस्याति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। महादेव, सर्वप्रथम तो नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, सनातन नववर्ष की। जिस प्रकार आचार्य रजनीश जी ने बताया है कि अपनी सभ्यता को भूलते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अपनी सभ्यता को भूलते हुए ही अपने पतन की ओर बढ़ रहे हैं। मैंने अपने बड़े बुजुर्गों से सुना था कि जिस देश का नाश करना हो उसकी संस्कृति को सबसे पहले तबाह कर दिया जाए तो उस देश का पतन स्वतः ही हो जाता है। पुनः धीरे धीरे उसी ओर बढ़ रहे हैं, अपनी जो सभ्यता थी उसे ही अपना रहे हैं, क्योंकि देख रहे हैं कि पश्चिमी जो चमक धमक है उसे लाने के बाद कहीं ना कहीं हम पतन की ओर ही जा रहे हैं। महादेव।
आपने सुना यहाँ पे पुरोहित समाज के अध्यक्ष और सदस्य और सभी लोग बोल रहे हैं कि पश्चिमी देश की सभ्यता को भूलकर अपने हिंदू सनातन धर्म को अपनाएं।